Hello everyone, hope you all are doing good. So now I am here with a quick revision of Educational Research and Statistics for M.Ed 3rd sem. तो जी हम अभी क्या करेंगे, हम हमारी क्विक रिवीजन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हमारा एक अनोवा का टॉपिक रहता है, वो मुझे याद है। एंड डोंट वरी, अनोवा का टॉपिक मैंने इसीलिए साइड पे रखा है क्योंकि वो टॉपिक थोड़ा अलग सा है, थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा, उसको टाइम लगेगा, ठीक है। इससे पहले मैं आपकी क्विक रिविजन करवा देती हूँ फटाफट से तीन यूनिट्स की। Okay, so let's start with the first unit that is measurement, ठीक है जी। तो मेजरमेंट इवेल्युएशन इसमें हम पढ़ेंगे। तो जी मेजरमेंट क्या होती है? मेजरमेंट होती है जब हम किसी भी चीज़ को, किसी भी थिंग को, किसी इवेंट को, किसी पर्सन को नंबर्स में लिखते हैं ना, अकॉर्डिंग टू द रूल्स, उसको हम बोलते हैं मेजरमेंट, ठीक है जी। मेजरमेंट जैसे हाइट हो गया, वेट हो गया, एरिया हो गया किसी चीज़ का, जिनको हम नंबर्स में डिस्क्राइब करते हैं, वन टू, इतना एरिया, इतने किलोमीटर्स हैं, इतनी इसकी हाइट है, इतने इंचेस हैं, ठीक है, वो सब चीज़ें। ये दो तरह की मेजरमेंट होती है, एक होती है फिजिकल, एक होती है मेंटल मेजरमेंट। फिजिकल मेजरमेंट वो होती है जो डायरेक्टली हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, जैसे किसी की हाइट हो गई, एरिया हो गया, ठीक है। बट मेंटल होती है जो हम डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर सकते। किसी का एटीट्यूड हमें क्या पता, किसी की आईक्यू हमें क्या पता, ये हमें टेस्ट करनी पड़ती है, वो होती है मेंटल मेजरमेंट, राइट। अब मेजरमेंट क्यों ज़रूरी है, क्यों ज़रूरी है मेजरमेंट करना? देखो, डायग्नोसिस करने के लिए मेजरमेंट ज़रूरी है, ठीक है। प्रिडिक्शंस करनी है, रिसर्च वर्क में किसी को कंपेयर करना है किसी के साथ, तो मेजरमेंट नंबरिंग तो लगेगी। एडमिशन्स करवानी है तो वो ग्रेड्स वगैरह देखते हैं, तो वहाँ पे भी नंबर्स यूज़ होते हैं, ठीक है जी। अब मेजरमेंट समझ आ गया। बच्चे क्या है, कंफ्यूज हो रहे हैं डिफरेंस में, इंपॉर्टेंस में। तो देखिए जी, ये जो नीड्स है ना, यही क्या है इसकी इंपॉर्टेंस है, चाहे वो इवेल्युएशन है, चाहे वो मेजरमेंट है। So this is a one and the same thing, okay. Confuse मत होइएगा, बस आप, अगर आपको टॉपिक क्लियर है तो इंपॉर्टेंस एज इट इज़ बनेगी, राइट। अब आती है इवेल्युएशन। इवेल्युएशन क्या होता है, जब हम जज करते हैं किसी बच्चे के बिहेवियर को, उसको इवेल्युएशन कहते हैं। ये क्वांटिटेटिव भी होता है, नंबर्स में भी होता है और क्वालिटेटिव भी होता है, ठीक है। तो इसकी क्यों ज़रूरत है, हम इवेल्युएट करते हैं एज अ टीचर किसी बच्चे को देखते हैं, ठीक है। क्यों इवेल्युएट करेंगे हम, क्यों उसको जज करते हैं? पहला, ताकि हम देखें कि हमारे जो मेथड्स हम यूज़ कर रहे हैं क्या वो सही है, क्या जो टूल्स एंड टेक्निक्स हम यूज़ कर रहे हैं क्या वो सही है, क्या उनमें चेंजेस लेके आने की ज़रूरत है। बच्चे की ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए उनको जज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चे की नीड्स को अगर आपने पता करना है तो उसके लिए भी इवेल्युएशन ज़रूरी है। बच्चे को टाइम टू टाइम फीडबैक देना है, उनकी गलतियाँ बतानी है, ठीक है जी, ताकि वो सुधार सकें, उसके लिए क्या है, इवेल्युएशन ज़रूरी है और यही इंपॉर्टेंस में आ जाएगा, ठीक है। फिर इवेल्युएशन क्या है, कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है, आपको पता है, इवेल्युएट करता जाएगा टीचर उस बच्चे को जब भी उसको कहीं पे गड़बड़ लगेगी बच्चे में, ठीक है। इससे क्या है, बच्चे की जो ग्रोथ है वो पता लग जाएगी हमें, ठीक है। ये दो तरह की होती है, फॉर्मेटिव एंड सममेटिव, ठीक है जी। अब डिफरेंस भी है उनमें।
दोनों में डिफरेंस क्या है मेजरमेंट और इवेल्युएशन में? मेजरमेंट हमेशा नंबर्स में डिस्क्राइब होती है, क्वांटिटेटिव होती है। इवेल्युएशन क्वांटिटेटिव भी होती है और क्वालिटेटिव भी होती है, ठीक है जी। मेजरमेंट कंटेंट पर बेस्ड होता है कि आपने सिर्फ इतना एरिया फाइंड करना है, सिर्फ इसकी हाइट फाइंड करनी है। इवेल्युएशन ऑब्जेक्टिव होता है। मेजरमेंट तो बहुत ईजी है करना, बट इवेल्युएशन थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है कि एक बच्चे को ऑब्जर्व करके इवेल्युएट करना, राइट। अब दोनों की एक इकट्ठी इंपॉर्टेंस भी है, ठीक है। दोनों ही प्लेसमेंट के लिए काम आते हैं, सर्टिफाई करते हैं कि बच्चा उस लेवल तक पहुँच गया है। मेथड्स अगर चेंज करने हैं या न्यू मेथड्स इंट्रोड्यूस करने हैं तो उसके लिए ज़रूरी है मेजरमेंट और इवेल्युएशन। फिर बच्चे को अगर अगले कोर्स में एंटर करवाना है तो उसके लिए भी क्या है, इवेल्युएशन और मेजरमेंट दोनों ही ज़रूरी हैं। अब आते हैं बी पार्ट पे। बी पार्ट पे टू टाइप्स ऑफ इवेल्युएशन को हमने बताना है, उनके एडवांटेजेस और उनके डिसएडवांटेजेस। फॉर्मेटिव इवेल्युएशन क्या होती है? सबसे पहले वो होती है जो ड्यूरिंग द कोर्स की जाती है, ठीक है जी। जैसे ही आप बच्चा, जैसे आपने बच्चे को कोई एक्टिविटी दी तो आप बीच बीच में उसको फीडबैक्स दोगे कि बच्चे इसको ऐसे नहीं ऐसे करना है, तो क्या है बच्चा प्रोग्रेस कर सकेगा, ठीक है। इन बिटवीन द करिकुलम दी जाती है, मतलब ऐसा नहीं एंड में बच्चे ने जब टेस्ट दे दिया चलो जी अब जाके बोला कि तेरे तो नंबर ही इतने कम आए हैं, वो नहीं होता, वो समेटिव में होता है, ठीक है। एंड ये ग्रेड्स के लिए नहीं किया जाता, ये बच्चे को फीडबैक देने के लिए किया जाता है, ठीक है। बच्चे को फीडबैक मिलता है इसमें, बच्चा प्रोग्रेस कर सकता है, बच्चा मोटिवेट होगा और बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करेगा और बच्चे की ऑलराउंड डेवलपमेंट होगी। और यही पॉइंट्स जब हम लिखते हैं तो यही चीज़ें इसके एडवांटेजेस में आ जाती हैं। आपको बस देखना है कि कैसे उस चीज़ को बनाना है। अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है तो आपका कंसेप्ट भी हो जाएगा, मीनिंग भी हो जाएगा और एडवांटेजेस में साथ में है। बट इसके डिसएडवांटेज क्या है, एक एक बच्चे को फीडबैक देना, ऑब्जर्व करना बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है और ये तो टीचर सेंटर्ड प्रोसेस है, ठीक है जी। फिर आते हैं समैटिव असेसमेंट पे। समैटिव असेसमेंट दी जाती है एंड ऑफ द सेशन. जब सेशन के एंड में जब आपका रिजल्ट डे होता है ना, वो होती है समैटिव, ठीक है। ये सिर्फ आउटकम पे फोकस करता है कि रिजल्ट्स क्या निकले हैं। एबिलिटी चेक करता है स्टूडेंट्स की कि कितने एबल है बच्चा, उसके ग्रेड्स देख के उसको नेक्स्ट क्लास में प्रमोट करना है उसके मार्क्स को देख के। इससे बच्चा मोटिवेट होगा, बच्चे की स्किल्स इंप्रूव होंगी, उसको पता लगेगा उसमें कौन सी स्किल्स हैं कौन सी नहीं। क्विक रिपोर्ट्स, फटाफट रिपोर्ट कार्ड्स मिल जाते हैं। Know if those students have understood, ये देखने के लिए कि बच्चे ने कितना अंडरस्टैंड किया, और यही चीज़ इसकी एडवांटेजेस में आ जाती हैं। देन कम इसके डिसएडवांटेजेस क्या हुए फिर, इससे तो बच्चा डीमोटिवेट हो जाएगा ना। एंड में आप नंबर दे रहे हो उसको, उसको ना फीडबैक दिया ना मोटिवेट किया, इससे क्या होगा, बच्चा डीमोटिवेट होगा, ठीक है। Child may not be able to perform well in exams, क्या पता वो एग्जाम्स में बीमार हो, कोई और दिक्कत हो जिस वजह से वो नंबर नहीं अच्छे ले पाया, बट उसको कंसेप्ट क्लियर था। सेकेंड चांस नहीं है यहाँ पे कोई, ये भी डिसएडवांटेज है। बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है और टीचर्स के लिए भी बहुत सारा पेपर वर्क हो जाता है, रिपोर्ट कार्ड तैयार करने, पेपर चेक करना, तो ये सब चीज़ें, ठीक है। सी पार्ट है स्केल्स, इस पर मैं वीडियो बनाऊंगी ज़रूर आपके लिए, बिकॉज अभी तक मैंने बनाई नहीं है, अच्छे से आपको समझा दूंगी, बट अभी मैं बता देती हूँ एक्चुअल में क्या है इसमें।
चार तरह के स्केल्स होते हैं हमारे, ठीक है, nominal, ordinal, interval and ratio. Nominal होता है जब भी हमने किसी चीज़ को क्लासीफाई करना है, टैग देना है, लेबल करना है। जैसे आपको आपका एक नाम दिया गया है, आपको लेबल किया गया उस चीज़ से, ठीक है, वो होता है नॉमिनल, नेम देना किसी चीज़ को। ऑर्डिनल होता है जब कोई चीज़ ऑर्डर में रखनी हो, ठीक है, कि वो बच्चा कितना गुड है, कितना एवरेज है, मीडियम है, एक्सीलेंट है, जब हम ऑर्डर में कोई चीज़ लगाते हैं, ठीक है। इंटरवल क्या होता है, जब हमने डिस्टेंस देखना है, डिफरेंस देखना है दो वैल्यूज़ के बीच का, ठीक है। किलोमीटर्स में हम नाप सकते हैं इसको, डिग्री कितनी है, कितना डिग्री सेल्सियस है, कितना डिग्री फ़ारेनहाइट है, ठीक है। ये कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, डिस्टेंस कभी ज़ीरो होता ही नहीं है। Then कम रेशो, तो रेशो क्या होती है, इसमें सारे इंक्लूडेड होते हैं, नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल, सभी का कॉम्बिनेशन क्या है, ये रेशो है, ठीक है। ये ज़ीरो हो सकती है, रेशो ज़ीरो हो सकती है, ठीक है जी। ये हमारी यूनिट वन की quick revision done. Now come with the unit two. तो यूनिट टू में हमारा ये पार्ट क्या है, अचीवमेंट टेस्ट, ठीक है। अचीवमेंट टेस्ट क्या होता है, जो भी बच्चा स्कूल में सीखता है वो उसकी अचीवमेंट है, और उसको टेस्ट करने के लिए जो एग्जाम्स लिया जाता है उसको अचीवमेंट टेस्ट बोला जाता है। अचीवमेंट टेस्ट दो तरह के होते हैं, standardize and teacher made. Standardize होता है जो ऑलरेडी बने बनाए होते हैं, ठीक है, एंड टीचर मेड होता है जो टीचर खुद बनाता है, राइट। ये टेस्ट की क्यों ज़रूरत है, ताकि हम बच्चे को मोटिवेट कर पाएँ, उसकी अचीवमेंट चेक कर पाएँ, प्रोग्रेस चेक करनी है, बच्चे को डायग्नोस करना है और नेक्स्ट क्लास में उसको प्रमोट करने के लिए, ठीक है। और तीन तरह के हमारे सिलेबस में है, essay type, short and objective type. तो एसे टाइप क्या होता है, रिटन एग्जाम होता है जिसमें आप एक पैराग्राफ लिखते हो, इससे बच्चे की स्किल्स पता लगती हैं, कौन सी, हैंड राइटिंग और लिंग्विस्टिक स्किल्स। बच्चे की क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होती है, आइडियाज़ देखे जाते हैं बच्चे ने क्या आइडियाज़ डाले हैं अपने दिमाग से, एबिलिटीज़ बच्चे की, बच्चे के ट्रेट्स और कंटेंट वैलिडिटी लो होती है, ठीक है। तो यही चीज़ें जो ऐसे टाइप में हमने पढ़ी, बच्चे की स्किल्स डेवलप होती है, उसकी एबिलिटीज़, आइडियाज़, ये इसकी एडवांटेजेस में आ जाती है, ठीक है। और डिसएडवांटेजेस में ये भी हो सकता है कि कंटेंट वैलिडिटी लो है, ये भी डिसएडवांटेजेस हैं कि लिमिटेड कंटेंट होता है कि उसी पे ऐसे लिखना है, उसी पे पैसेज लिखना है, ठीक है जी। ऐसे टाइम में लिमिटेड कंटेंट होता है, आपको सिर्फ उतना ही टॉपिक दिया जाता है, उसमें ही आपने लिखना होता है, और ये वैलिड भी नहीं हो सकता, ठीक है। ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है, एक ही चीज़ पे आप ऐसे लिख रहे हो, और डिपेंड करता है मूड ऑफ एग्जामिनर, क्या पता उसके व्यूज़ कुछ और हो उस टॉपिक को लेके, तो वहाँ पे ये डिसएडवांटेज हो जाता है, ठीक है। फिर आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप पे। शॉर्ट आंसर टाइप भी क्या है, रिटन एग्जाम होता है, ये सिर्फ आपकी लोअर लेवल चेक करता है कोग्निटिव डोमेन की, ठीक है जी। ये सिर्फ नॉलेज पे बेस्ड होता है, ईजी होता है इसको कंस्ट्रक्ट करना, जैसे कंप्लीट द सेंटेंस हो गया, मिसिंग वर्ड्स फाइंड करो, शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं आपको पेपर में, वही चीज़ है बस। ये लार्ज कंटेंट ये कवर कर देता है, छोटे छोटे क्वेश्चंस में ही कंटेंट कवर हो जाता है और ज़्यादा लिखना नहीं पड़ता इसमें, ठीक है। डिसएडवांटेजेस क्या है, लिखना नहीं पड़ेगा तो ज़्यादा हैंड राइटिंग और लिंग्विस्टिक स्किल्स चेक नहीं होंगे, ठीक है जी।
एंड टाइम मैनेजमेंट का इशू है, क्वेश्चन चाहे छोटे छोटे होते हैं, नंबर ज़्यादा होते हैं ना उनके, तो ये दिक्कत हो जाती है कि छोड़ नहीं सकते कोई, वरना मार्क्स कट जाएँगे। May not get expected answer, कि जो एग्जामिनर आपका पेपर चेक कर रहा है क्या पता उसको आपका पसंद ना आए आंसर शॉर्ट में जो आपने लिखा है। Then comes objective type. Objective type में क्या होता है, सिर्फ जैसे ऑप्शंस नहीं आते ए बी सी डी आपको टिक करने हैं, वो होता है ऑब्जेक्टिव टाइप। आपको सिर्फ एक करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना है कि कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है, इसमें कोई जजमेंट नहीं होती। ये दो तरह के होते हैं, एक होते हैं कंस्ट्रक्टिव, एक होते हैं सिलेक्टिव। कंस्ट्रक्टिव होता है जो टीचर खुद बनाता है, जैसे शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन हो गए, कंप्लीट द सेंटेंस, करेक्ट करो उस सेंटेंस को, ये टीचर खुद बनाता है। एक होता है सिलेक्टिव, जहाँ पे आपको सिर्फ ऑप्शन सिलेक्ट करने हैं, जैसे मैच में रिस्पॉन्स टेस्ट हो गया और एमसीक्यू हो गए, ठीक है जी। तो इसका एडवांटेजेस क्या है, क्विक एंड ईजी है उसको स्कोर करना, टाइम सेव हो जाता है और बाइसनेस नहीं होती यहाँ पे कोई भी। डिसएडवांटेज यही है जो एमसीक्यू होते हैं ना, बच्चे एक दूसरे को एग्जाम में बताते रहते हैं तो चीटिंग के ज़्यादा चांसेस हैं। And take time in construction, एक एक क्वेश्चन के चार चार ऑप्शन देना, इसमें तो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा ना टीचर का, ठीक है। तो ये यहाँ पे दिक्कत आ जाएगी। फिर आते हैं norm reference test. Norm reference test क्या होता है, जब हम एक बच्चे के स्कोर्स को दूसरे बच्चे के स्कोर्स से कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो इसका डिसएडवांटेज तो यही बनेगा ना, बच्चा डीमोटिवेट होगा, ठीक है, और कंपैरिजन कंपटीशन आएगा बच्चे में। पर ईजी है इसको यूज़ करना, ये सिर्फ पर्टिकुलर ग्रेड लेवल के लिए किया जाता है, मतलब सेम सेम क्लासेस के बच्चे को कंपेयर करना है। कुछ स्टेप्स होते हैं जो माइंड में रखने हैं कि मतलब ये सिर्फ ब्रॉड स्किल्स को टेस्ट करता है, जो आपकी बुक्स में जितना भी सिलेबस है ना उसके अकॉर्डिंग ये टेस्ट प्रिपेयर किया जाता है। लेस देन फोर टाइम्स इसको टेस्ट किया जाता है। वेरी इन डिफ़िकल्टी, कोई भी डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा है किसी का कम है, ठीक है। अगर बहुत सारे लोगों ने, बच्चों ने आंसर्स करेक्ट दिए या बहुत सारे ने गलत दिए तो ये क्वेश्चंस हैं जो आउट किए जाते हैं, उसकी जगह कोई और क्वेश्चंस रखे जाते हैं, ठीक है। डिसएडवांटेजेस क्या है कि अगर क्लास साइज़ फोर्टी से कम है, मतलब फोर्टी स्टूडेंट्स तो होने चाहिए या उससे ज़्यादा कम नहीं होने चाहिए, फिर नहीं होगा ये टेस्ट। कंपटीशन बिटवीन स्टूडेंट्स आ जाएगा, not all student can pass the test, ठीक है। फिर आता है क्राइटेरियन रेफरेंस। क्राइटेरियन रेफरेंस क्या होता है, एक क्राइटेरिया सेट किया जाता है कि बच्चे को इतना सिखाना है, बच्चे का स्टैंडर्ड सेट कर दिया कि यहाँ तक बच्चे की स्किल्स को हमने बढ़ाना है, बच्चा मास्टरी करेगा इस चीज़ में। इवेलुएट करना बच्चे को as per criteria. Main objective क्या है, बच्चे की अचीवमेंट को मेजर करना। क्विक रिजल्ट्स हैं इसके। फोकस करता है ज़्यादा लर्निंग पे, स्कोरिंग पे नहीं करता इतना। ऐसा नहीं कि नंबर कितने आए, नहीं, क्या बच्चे ने वो स्किल अचीव की है उस चीज़ पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। It determine how close students are in mastering a standard, बताता है हमें बच्चा कितना मास्टरी करने के बस आसपास ही है, मास्टरी होने वाली है उसकी उस चीज़ में या उस सब्जेक्ट में। तो एडवांटेजेस क्या होंगे, बच्चा उस सब्जेक्ट में मास्टरी करेगा, स्टूडेंट्स क्या है यहाँ पे कंपेयर नहीं किए जाते।
डिसएडवांटेजेस क्या है? Lack of comparison within the students and ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है ये, ठीक है। टाइम कंज्यूमिंग भी है, एक्सपेंसिव भी है एंड डिफ़िकल्ट है स्टैंडर्ड सेट करना बच्चे के लिए, ठीक है। फिर आते हैं प्रोजेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव पे। प्रोजेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? ऑब्जेक्टिव होते हैं जैसे ट्रू फॉल्स हो गए, ठीक है, एम सी क्यूज़ वगैरह हो गए, ये होती है फोर्स्ड चॉइसेस, मतलब ठीक है, मतलब सिंपली आपको ट्रू या फॉल्स लिखना है, ज़बरदस्ती कहते हैं ना जिसको ऑब्जेक्टिव में, वैसे ही काम है ये, ठीक है। Person select the answer out of choices, true false yes no क्या है, इसके लिए कौन सा टेस्ट लगता है? एम एम पी आई। इसमें फाइव फिफ्टी स्टेटमेंट्स होती हैं और आपको बताना होता है कौन सा ट्रू है जो कौन सा फॉल्स है। तो ऑब्जेक्टिव टेस्ट एक पता होना चाहिए आपको, M M P I two. Projective में क्या होता है? ओपन एंडेड एग्जाम्स होते हैं, जैसे ना आपको कि कोई पिक्चर शो कर दी, ठीक है, किसी को मतलब आप, आपको ना एक पिक्चर शो कर दी, जैसे इंक नहीं फेंकी होती किसी पे, ठीक है, किसी कैनवस पे क्या है इंक फेंकी है, उन्होंने कुछ क्रिएटिविटी अपनी तरफ से बना दी और आपको कहा जाएगा कि आप इस कैनवस को देखो, इस पे पेंटिंग जो बनी है उसको देखो, इसको देख के आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है, आपकी फीलिंग्स क्या है, उस चीज़ को बताने के लिए हम प्रोजेक्टिव यूज़ करते हैं, राइट। इस subject with project feelings into the stories, ठीक है, अपनी उस मतलब जो आपको देख के फील हो रहा है ना उसको, या आपका कुछ पास्ट आपको याद आ रहा है, कुछ प्रेजेंट में आपकी स्टोरी बन रही है, उसको देख के कुछ आपके व्यूज़ हैं, आइडियाज़ हैं, वो आप देंगे उस पिक्चर को देख के। इसके लिए इंक ब्लॉट टेस्ट यूज़ किया जाता है। I hope this is clear. अब आते हैं स्टेप्स क्या है स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ अचीवमेंट टेस्ट पे। तो ये आठ स्टेप्स याद कर लेना, फोर्टीन मार्क्स में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है ये। पहला है प्लान करेंगे आप टेस्ट को, डिज़ाइन प्रिपेयर करेंगे, मतलब कितने कितनी वेटेज देनी है किस चीज़ को, टाइम अलॉट करेंगे क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग, फिर उसका ब्लूप्रिंट तैयार करेंगे, फिर प्रीलिमिनरी ड्राफ्ट मतलब क्वेश्चंस लिखेंगे आप, फिर उसको एक्सपर्ट्स को दिखाएँगे, that is editing the draft, फिर आप एक्चुअल में ट्राई आउट करोगे, फिर देखोगे कितना स्टैंडर्डाइजेशन है उसकी, क्या वो रिलायबल है, क्या वो वैलिड है, ये सब चीज़ें आपने क्या करनी है, चेक करनी है, ठीक है। I hope this is clear. अब जैसे कि मैंने बोला अनोवा वाला हम अभी नहीं कर रहे, उसको मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी क्योंकि अनोवा वाला इंपॉर्टेंट है, टू वे है इस बार हमारे सिलेबस में, ठीक है। तो पहले हम फोर्थ यूनिट करते हैं। फोर्थ में ए पार्ट है बाइसीरियल कोरिलेशन। तो देखिए जी बाइसीरियल कोरिलेशन का फॉर्मूला क्या होता है, R plus M P minus M Q upon S D multiply P Q upon mu. ये इसलिए मैंने करवाया है आपको सीधा numerical formula you can say, क्योंकि ये न्यूमेरिकल ही आता है, ठीक है। अगर आप थ्योरी चाहते हो इसकी तो भी आप बता सकते हो, मैं आपको थ्योरी भी प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, कंसेप्ट क्लियरेंस के लिए। तो एम पी फाइंड करने के लिए आप क्या करते हो, assumed mean plus F D upon N multiply I, वैसे ही एम क्यू फाउंड करोगे, वैसे ही एम टी, ठीक है। फिर फाइंड करना है एस डी, स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे करते हैं, I root of F D square upon N minus F D upon N the whole square, ठीक है। पी फाइंड करना है, तो frequency of first group upon total number, frequency of second group upon total number. ये सिर्फ फॉर्मूलाज मैंने डिस्कस किए हैं, कैसे न्यूमेरिकल करना है उसकी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर चुकी हूँ, तो वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा। फॉर्मूला याद है तो एज इट इज़ क्वेश्चन भी हो जाएगा, राइट। देन कम्स असम्पशंस क्या लेके चलते हैं हम बाय सीरियल में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट थी बतानी तो मैं बता रही हूँ। ये शो करता है डायकॉटोमाइज ट्रेट। डायकॉटोमाइज मतलब एक वेरिएबल को जब हम दो में डिवाइड करते हैं उसको डायकॉटोमाइज बोलते हैं, ठीक है। ये कंसेप्ट में क्लियर होगा, बट आपको न्यूमेरिकल चाहिए था तो I provided with numerical first, ठीक है। स्प्लिट नियर द मीडियम, और ये हमेशा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन शो करता है। पॉइंट बाय सीरियल में बस सिंपल सा फर्क है, सारा फॉर्मूला सेम रहेगा, बस पी बिस बाकी सारा same, M P minus M Q upon S D, बस रूट पी क्यू आ जाएगा इसमें, ठीक है। बाकी फॉर्मूला एज इट इज़ है। तो इसमें फॉर्मूला क्या था, पी क्यू अपॉन यू, यहाँ पे बस सिंपल क्या करना है, रूट ऑफ पी क्यू, आपका पॉइंट बाय सीरियल निकल आएगा, ठीक है। देन टेट्राकोरिक, टेट्राकोरिक कैसे करना है तो उसका फॉर्मूला भी you know, R T is equal to cosine 180 degree multiply root B C upon root A D plus root B C, ठीक है। फिर आते हैं पार्शियल कोरिलेशन पे, ये अप्लाई किया जाता है questions of relationship and prediction. दो तरह के होते हैं ये, मतलब टेस्ट करने के लिए दो मेथड यूज़ किए जाते हैं, एक्सपेरिमेंटल और स्टैटिस्टिकल। एक्सपेरिमेंटल इम्प्रैक्टिकल होता है और स्टैटिस्टिकल क्या है हम यूज़ करते हैं, कैसे, ये फॉर्मूला लगा के, मतलब दो हमें दिए गए हैं, एक डिपेंडेंट एक इंडिपेंडेंट, थर्ड वेरिएबल उसको जाके इफेक्ट कर रहा है तो उसके लिए ये फॉर्मूला लगता है, राइट। फिर आते मल्टीपल पे, तो उसके लिए ये फॉर्मूला लगता है, ठीक है जी। ये फॉर्मूलाज आपको याद है। And this is all about a quick revision. अभी थर्ड यूनिट की हमारी क्विक रिविजन पड़ी है और टू मार्क्स के क्वेश्चंस भी, वो भी मैं आपको जल्दी नेक्स्ट वीडियो में कवर करवा दूंगी। एंड आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो then please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you very much.